Welcome to ENGLISHTONGUE. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे खाने पर बोले जाने वाले English sentences। इन English sentences का यूज आप अपने घर खाने पर आए mehmano kai sath कर सकते हैं, या फिर जब आप किसी के घर खाने पर जाएं तो उनके साथ भी इन English sentences का आप यूज कर सकते हैं। आम दिनों में आप अपने परिवार के साथ भी खाने पर इन English sentences का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आप रोजमर्रा की जिंदगी में English बोलना सीख जाएंगे। साथ ही आपके घर पे जो छोटे बच्चे हैं वो भी आपको देखकर English बोलना सीखेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि English में सुबह के नाश्ते को breakfast, दोपहर के खाने को lunch और रात के खाने को डिनर कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले सेंटेंस के साथ। अगर आप कहना चाहते हैं मुझे भूख लग रही है, तब आप English में कहेंगे I am feeling hungry. मेरे साथ रिपीट करिए, I am feeling hungry. इसी तरह अगर आपको किसी को पूछना है कि आप क्या खाएंगे, तो अब आप English में बोलेंगे what will you like to eat. मेरे साथ रिपीट करिए, what will you like to eat. अचार को English में पिकल्स कहते हैं। अगर आप किसी से पूछना चाहते हैं कि आपके पास कौन-कौन से अचार हैं, तब आप कहेंगे English में which pickles do you have. मेरे साथ रिपीट करिए, which pickles do you have. क्या आपने नाश्ता कर लिया? इस बात को हम English में ऐसे कह सकते हैं, have you had your breakfast. मेरे साथ रिपीट करिए, have you had your breakfast. नाश्ता तैयार कर लो, इस बात को हम दो तरीके से English में कह सकते हैं। या तो हम कह सकते हैं prepare the breakfast, prepare the breakfast, या हम कह सकते हैं make the breakfast, make the breakfast. दोनों ही तरीके सही हैं। आओ हम लोग एक साथ नाश्ता करें, इस बात को आप English में कह सकते हैं let's have the breakfast together, let's have the breakfast together. ये सेंटेंस बहुत काम का है। जब भी आप किसी को कहना चाहते हैं बस चखकर देखो, तब आप तीन वर्ड्स का एक English सेंटेंस बोलेंगे, just taste it, just taste it. इसे जरूर याद रखें। नहीं, मुझे एक दावत पर जाना है, इस बात को आप English में कहेंगे no I have to attend a party. मेरे साथ रिपीट करिए, no I have to attend a party. चलिए हम अपना नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। English में डिश शब्द के दो मतलब होते हैं। एक का मतलब होता है पकवान और दूसरे का मतलब होता है तश्तरी या प्लेट। यहाँ पे इस सेंटेंस में डिश का मतलब पकवान से है। आपके पास मीठी चीजों में क्या है, अगर आपको यह जानना हो तब आप किसी से पूछ सकते हैं what sweet dishes do you have. मेरे साथ रिपीट करिए, what sweet dishes do you have.
क्या लता ने खाना खा लिया? इस बात को जानने के लिए हम English में कहेंगे has Lata finished her meals. मेरे साथ रिपीट करिए, has Lata finished her meals. Meals का मतलब होता है खाना। जब आपको किसी को बुलाना होता है तब आप हिंदी में कहते हैं जल्दी आओ, खाना परोस दिया गया है या खाना निकाल दिया गया है। इसी बात को हम English में कह सकते हैं hurry up, food has been served. मेरे साथ रिपीट करिए, hurry up, food has been served. इस सेंटेंस का उपयोग हम अक्सर हमारे घर आए मेहमानों के साथ करते हैं। जब हम उनसे कहते हैं आपने तो कुछ खाया ही नहीं या तुमने तो कुछ खाया ही नहीं। इसी बात को अब आप English में कह सकते हैं यू हार्डली एट एनीथिंग। मेरे साथ रिपीट करिए, यू हार्डली एट एनीथिंग। हम अपने घर आए मेहमानों से जब कहते हैं थोड़ा और लीजिए, उसी बात को अब हम English में कहेंगे have a little more, have a little more. अगर आप ये पूछना चाहते हैं कि आप चाय लेंगे या कॉफ़ी, तब आप कहेंगे would you have tea or coffee. मेरे साथ रिपीट करिए, would you have tea or coffee. मुझे एक प्याला कॉफ़ी ला दो, इसी बात को आप English में कहेंगे get me a cup of coffee. मेरे साथ रिपीट करिए, get me a cup of coffee. अगर आप कहना चाहते हैं कि कॉफ़ी डालिए, तब आप कहेंगे पोर द कॉफ़ी। मेरे साथ रिपीट करिए, पोर द कॉफ़ी। डालने के लिए पोर शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। चम्मच साफ नहीं है, इस चीज को हम English में कहेंगे the spoon is dirty, the spoon is dirty. कृपया प्लेट बदलिए, इस चीज को हम English में कहेंगे change the plates please, change the plates please. खाने की टेबल पर आप नमक मांगने के लिए कहते हैं कृपया नमक पकड़ाइए। अब इसी चीज को English में कहना है pass me the salt please. मेरे साथ रिपीट करिए, pass me the salt please. खाने की टेबल पर अक्सर आप कहते होंगे मुझे थोड़ा सा ताज़ा मक्खन दीजिए, तब उसी चीज को अब English में कहना है give me some fresh butter please. मेरे साथ रिपीट करिए, give me some fresh butter please. थोड़ा और लाइए, इसको हम English में कहेंगे गेट सम मोर प्लीज। मेरे साथ रिपीट करिए, गेट सम मोर प्लीज। आपने कभी ना कभी तो जरूर पूछा होगा हिंदी में क्या आप शाकाहारी हैं? अब इसी चीज को आपको English में पूछना है आर यू वेजिटेरियन। रिपीट करिए मेरे साथ, आर यू वेजिटेरियन। यदि आप मांसाहारी हैं तब आप कह सकते हैं नहीं मैं मांसाहारी हूं। इसी चीज को आप English में कहेंगे no I am a non vegetarian, no I am a non vegetarian. आज मेरा खाना बाहर है, इसी चीज को आप English में कह सकते हैं I will dine out today, I will dine out today. Repeat करिए मेरे साथ, I will dine out today.
क्या आप दूध पिएंगे? इसी चीज को आप English में कह सकते हैं would you have milk. Would you have milk. मैं खाना खाने को अभी बैठा हूँ। इसी चीज को आप English में कह सकते हैं I have just sat down to have my meals. मेरे साथ रिपीट करिए, I have just sat down to have my meals. अगर आप किसी को बताना चाहते हैं कि मैं चावल नहीं खाता, तब आप उसे ऐसा कहेंगे English में I am not fond of rice. मेरे साथ रिपीट करिए, I am not fond of rice. क्या आप मक्खन रोटी खाएंगे? ये पूछने के लिए आप English में कहेंगे will you have some bread and butter. मेरे साथ रिपीट करिए, will you have some bread and butter. दो रोटी से तो मेरी भूख नहीं मिटी। इसी चीज को आप English में कहेंगे two chapatis have not been enough for me. मेरे साथ रिपीट करिए, two chapatis have not been enough for me. खाने का समय हो गया है, तैयार हो जाओ। इसी चीज को आप English में कहेंगे it is dinner time, get ready. मेरे साथ रिपीट करिए, it is dinner time, get ready. ये वो सेंटेंस है जो हम सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। सब्जी में नमक कम है। अब इसे English में कहेंगे there is less salt in the curry. मेरे साथ रिपीट करिए, there is less salt in the curry. English में आमतौर पर खाने के लिए ईट और पीने के लिए ड्रिंक शब्द का उपयोग होता है, लेकिन इसके विपरीत टेक शब्द का इस्तेमाल आप खाने और पीने दोनों के लिए कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कहना हो खाली पेट पानी ना पियो, तब आप कहेंगे don't take water on an empty stomach. मेरे साथ रिपीट करिए, don't take water on an empty stomach. रसोई से चुटकी भर नमक लाओ। अब इसी चीज को आप English में कहेंगे bring a pinch of salt from the kitchen. मेरे साथ रिपीट करिए, bring a pinch of salt from the kitchen. मेरी प्यास अभी नहीं बुझी। इसी चीज को आप English में कहेंगे I am still thirsty. मेरे साथ रिपीट करिए, I am still thirsty. उन्होंने मुझे दोपहर के खाने पर बुलाया है। इसी चीज को आप English में कहेंगे they have invited me to lunch. मेरे साथ रिपीट करिए, they have invited me to lunch. आप रात का खाना मेरे साथ खाइए। इस चीज को English में कहेंगे please have your dinner with me. मेरे साथ रिपीट करिए, please have your dinner with me. मुझे आलू की रसेदार सब्जी पसंद है। इसी चीज को आप English में कहेंगे I am fond of mashed potatoes. मेरे साथ रिपीट करिए, I am fond of mashed potatoes. आप उबले हुए अंडे लेंगे या तले हुए? इसी चीज को आप English में कह सकते हैं will you have boiled eggs और fried ones. Will you have boiled eggs और फ्राइड वंस।
बढ़िया खाने की पहचान करने वाले व्यक्ति के लिए या भोजन प्रेमी के लिए हम गौमे शब्द का प्रयोग करते हैं। गौमे इस सेंटेंस में हम कहेंगे वो बढ़िया खाने की पहचान करने वाला है। इसे ही हम English में कहेंगे he is a gourmet. मेरे साथ रिपीट करिए, he is a gourmet. उनके भोज में सात प्रकार के खाने परोसे गए। इसे ही हम English में कहेंगे there were seven dishes at their party. There were seven dishes at their party. पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही English सीखते रहने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।